अब हम जानेंगे resources के तीसरे type के बारे में exhaustible and inexhaustible resources exhaustible means के खतम होने वाले संसाधन the resources which are being exhausted very fast because of their continuous and excess use ठीक है ये सारे exhaustible resources में आएंगे for example petroleum petrol का यातायात के साथनों में जैसे इस्तेमाल अधिक से अधिक मात्रा में किया जा रहा है जिस परकार इसका इस्तेमाल हो रहा है तो एक दिन हम कह सकते हैं कि petrol जो है वो limited मात्रा में निकलने के कारण आने वाली पीडी को वो प्राप्त नहीं होगा ऐसे ही हम water को भी बोल सकते हैं क्योंकि water का excess use भी हो रहा है और wasting भी हो रही है तब ही तो इस chapter में conservation को भी हम discuss करेंगे आगे जाके तो exhaustible resources में वो सारे resources आ जाते हैं कि जो इतनी जल्दी बनते भी नहीं है चलो पानी का नर्मान तो होता है लेकिन petroleum, koila ऐसे resources हैं जो अगर उनका excess में इस्तेमाल किया जाए तो वो बनने में उनको काफी समय लगेगा इसलिए हम कहते हैं कि exhaustible resources should be used wisely and carefully inexhaustible resources वो resources होते हैं which get renewed जैसे हम solar energy, wind energy solar energy सूरज की जो रोशनी है वो रोज हमें मिलती है और रोज ही वो बनती रहती है वो कभी समाप्त होने वाली चीज़ नहीं है ऐसे ही हवा है हवा में शुद्धता को हम ज़रूर देखते हैं कि हवा जो है वो पल्यूट हो रही है यह सारी चीज़ें पल्यूट हो रही है पल्यूट ज़रूर हो रही है just because of the activities of man तभी conservation का मुद्धा जो है वो उठता है और बच्चों को यह चीज़ पढ़ाई जानी बहुत ज़रूरी है कि how to conserve these resources how we can save our earth हम अपनी धल्ती को कैसे बचा सकते हैं क्योंकि यह सारे resources ही हैं जो कुद्रत से हमें मिलते हैं वो ही इस पूरी धल्ती को बचा के भी रखने की क्षमता रखते हैं तो इन सारी चीज़ों को बचाना हमारा पहला कलतव्य बनता है और बच्चों को इसी लिए इस पार्ट में जैसे चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं जो चीज़ें कंसेप्ट में होती हैं उनका कोई न कोई कारण होता है तो यह बहुत महत्तपून विशे हैं कि resources कहां से हमें मिलते हैं वो कौन-कौन से होते हैं और उनको हम संभाल कर कैसे रख सकते हैं और why we have to conserve these resources why we need to conserve these resources